Hello guys, welcome to our YouTube channel दोस्तो आज आपको हम बताने वाले हैं कि आप WhatsApp पे जो Message डिलीट कर दिये जाते हैं उनको आप कैसे रीड कर सकते हैं दोस्तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो देखे जैसे कि आप वीडियो में देखी रहे हैं कि हमने पहले Message किया और Message करने के बाद ऐसे डिलीट कर दिया अब डिलीट करने के बाद हम कैसी रीड करेंगे उसको हमको Play Store पे जाना है और एक Application डाउनलोड करनी है उस Application का नाम है Noti Saver Save Notification इसको हमको Install कर लेना है अपने फोन में जैसे हम इसको Install कर लेंगे तो हमको Allow करने के लिए कहेगा कुछ Permission यह मांगेगा हमें इसको Allow कर देना है Allow करने के बाद अब देखिए हम मैसेज करते हैं यह मैसेज आ गया है अब यह नोटिफिकेशन मेंदे को Save हो गया है अगर वो बंदा डेलीट भी कर देता है मैसेज डेलीट फो एवर इबर फो जाएगा करके आप कोई भी deleted message पर सकते हैं जो WhatsApp से डिलीट हो जाएगा इसके अलावा एक तरीका और है अगर आप यो WhatsApp इस्तेमाल करें यो WhatsApp भी बिल्कुल WhatsApp जैसा ही होता है आप यो WhatsApp को download करके उसको install करें अपने phone में और उसको इस्तेमाल करें और यो mode को own कर दें जो कि आप इस तरीके से आप कोई भी deleted message पर सकते हैं दोस्तों ऐसी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने थैंक यू वेरी मस्त दोस्तों